SWAGATAM दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Scorpio ascendant यानी कि वृश्चिक लगन में जब सन दूसरे स्थान पर बैठता है तो किस तरह के फल या परिणाम देता है। दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, वृश्चिक लगन यानी कि Scorpio ascendant में सन दसवें स्थान का मालिक होता है। अब जब दसवें स्थान का मालिक दूसरे स्थान पर बैठेगा तो क्या फल देगा हम इस वीडियो में देखेंगे। बट दोस्तों उससे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि सन क्या फल देता है, दूसरा स्थान क्या फल देता है और दसवां स्थान क्या फल देता है। चलिए देखते हैं सन क्या फल देता है। दोस्तों सूर्य रिप्रेजेंट करता है हायर स्टीम को, सूर्य रिप्रेजेंट करता है ईगो को, सूर्य रिप्रेजेंट करता है अथॉरिटी को। और दोस्तों सूर्य का नेचर ही है किंग की तरह शो करना है अपने आप को, किंग की तरह साइन करना, यानी सूर्य रिप्रेजेंट करता है आपके ईगो को, आपके डोमिनेंट नेचर को और लीडरशिप क्वालिटी को सूर्य रिप्रेजेंट करता है। दोस्तों कुंडली में 2nd house represent करता है आपकी फैमिली वैल्यू को, आपके इनिशियल बेसिक एजुकेशन को। दोस्तों दूसरा स्थान रिप्रेजेंट करता है आपकी वाणी को, आपकी आवाज़ को, आप किस तरह से बात करते हो, कैसे बिहेव करते हो, आपकी वाणी कैसी है, ये हम दूसरे स्थान से देखते हैं। साथ ही दूसरे स्थान से हम देखते हैं दोस्तों आपकी वेल्थ कितनी है, आप कितना सेविंग करेंगे, आपके एक्सपेंडिचर के कंपेयर में आपकी सेविंग कितनी है, आपके सोर्सेस ऑफ इनकम क्या है, ये सब हम 2nd house से देखते हैं। साथ ही हम 2nd house से देखते हैं कि आपकी फैमिली ट्रेडिशन क्या है, आपकी लेगेसी क्या है, वो भी हम दूसरे स्थान से देखते हैं। दोस्तों 10th house represent करता है आपके करियर को, आपके कर्म को। आप प्रोफेशनली अपने लाइफ में कितना ग्रो करोगे, किस तरह का जॉब करोगे या बिजनेस करोगे, उस जॉब और बिजनेस में आपको कितना सक्सेस मिलेगा, वो 10th house represent करता है। 10th house साथ ही रिप्रेजेंट करता है आपके सोशल अथॉरिटी को। आप समाज में, सोसाइटी में कितने नोन हो, कितने फेमस हो, कितने लोग आपको जानते हैं, आपको किस तरह की वैल्यू देते हैं, वो भी हम 10th house से जानते हैं। 10th house represent करता है लीडरशिप को। आप फॉर एग्जांपल पॉलिटिक्स में हो तो पॉलिटिक्स में कितने फेमस हो, या अगर आप अपने मोहल्ले में या अपने एरिया में रहते हो वहाँ पे कितने फेमस हो, आपके अंदर वो लीडरशिप क्वालिटी है या नहीं है, वो भी हम 10th house से देखते हैं। साथ ही हम 10th house से चेक कर सकते हैं कि आपके पास गवर्नमेंट अथॉरिटी यानी गवर्नमेंट में जॉब करने की अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है, या आपका कुंडली में योग बन रहा है ये गवर्नमेंट जॉब करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इस तरह की भी चीज़ें हम 10th house से देखते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने कहा स्टार्ट में, वृश्चिक ascendant यानी वृश्चिक लगन में जब सन दसवें स्थान का मालिक होकर दूसरे स्थान पर बैठता है, यानी तो ये शो करता है दोस्तों कि ये आपकी जो फैमिली लीनिएज होगी वो काफ़ी स्ट्रांग होगी, यानी कि आप जहाँ पैदा हुए हैं वहाँ पे जो फैमिली की हिस्ट्री है काफ़ी नोन रहेगी, लोग जानते होंगे दो या तीन पीढ़ियों को। साथ ही दोस्तों आपके जो पिताजी का जो इन्फ्लुएंस है वो बहुत स्ट्रांग होगा आपकी लाइफ में और उनकी जो पर्सनालिटी होगी काफ़ी एक कह सकते हैं किंग की जैसी होगी। ये अपने समाज में, सोसाइटी में काफ़ी वैल्यूड होंगे और लोग इनकी बातें सुनते होंगे, या तो ये पॉलिटिक्स में होंगे या ऐसी कोई गवर्नमेंट की पोजीशन पे होंगे जहाँ पे इनका काफ़ी रिस्पेक्ट होगा और काफ़ी वैल्यू होगा और कहीं ना कहीं आप भी इन्हें फॉलो करेंगे उस चीज़ के लिए, for a career, for a better life path के लिए। तो आपके पिताजी का इन्फ्लुएंस आपकी लाइफ में काफ़ी स्ट्रांग होगा, काफ़ी वैल्यूड होगा। अगर भले ही आप गरीब फैमिली से हैं तो भी आपके पिताजी उस समाज में, उस सोसाइटी में काफ़ी नोन होंगे, लोग जानते होंगे उनको और उनको वैल्यू देते होंगे। दोस्तों बात करें करियर की तो वृश्चिक राशि वालों के लिए यानी कि Scorpio ascendant के लिए ये एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन है करियर को लेके, क्योंकि आपका जो कर्म स्थान का मालिक है सूर्य, वो दूसरे स्थान पे बैठा हुआ है यानी कि वेल्थ के हाउस में। तो आप जो भी करियर चूज़ करेंगे अपने लाइफ में वो काफ़ी स्ट्रांग होगा, काफ़ी इन्फ्लुएंसिंग होगा और आपको वो काफ़ी ग्रोथ देगा। साथ ही दोस्तों ये भी देखा गया है कि आप जितना अपने गुरु से या अपने टीचर्स से you know आप बात करते हो, इंटरेक्ट करते हो, उनका रिस्पेक्ट करते हो, उतना आपको अपने करियर में सफलता मिलेगी। और आप जितना अपने पिताजी को खुश रखोगे, यानी कि आप कह सकते हैं कि अगर आपके रिलेशन आपके पिताजी से बहुत अच्छे हैं तो आपके लिए वो एक लक इन्हांसिंग का काम करेगा और कहीं ना कहीं आपको वो लाइफ में ग्रोथ देगा, क्योंकि आपके पिताजी कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट करेंगे आपके करियर के लिए, आपके ग्रोथ के लिए। वहीं अगर आपका आपके पिताजी से जमता नहीं है, ख़राब रिलेशन है due to the bad degree of the planet, तो ये आपके करियर पे इम्पेक्ट करेगा। दोस्तों सन वृश्चिक लगन वालों के लिए यानी कि Scorpio ascendant के लिए एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन है, क्योंकि सन का दूसरे स्थान पर बैठना या ये प्रेजेंट करता है कि कर्म स्थान का मालिक आके दूसरे स्थान पर बैठ गया है। तो आपके लाइफ में जो वेल्थ होगा, जो सेविंग्स होगी, आप जो भी अर्न करेंगे अपने हार्डवर्क से अर्न करेंगे, अपने खुद के दम पे करेंगे। लेकिन साथ ही दोस्तों ये भी देखा गया है कि ऐसे जातक लाइफ में जो भी पैसे कमाते हैं, जो भी अर्न करते हैं, वो करते हैं अपने गुरु के डायरेक्शन से, यानी कि आपने जो अपने पिताजी से या गुरु से सीखा है सही चीज़ें उससे करते हैं और उसमें काफ़ी सक्सीड होते हैं और अच्छा खासा वेल्थ अर्न कर लेते हैं और समाज सोसाइटी में उनका वैल्यू होता है। लेकिन वहीं अगर प्लानिटरी पोजीशन अच्छी नहीं रही, राहु केतु की दृष्टि है, शनि की दृष्टि इसके ऊपर है और डिग्री सही नहीं, इसका वक्री है, तो ऐसे जातक रॉन्ग डायरेक्शंस में जाते हैं, जिसकी वजह से इनका जो रिलेशन होता है अपने पिताजी से वो ख़राब होता है। साथ ही इनको काफ़ी लाइफ में ब्लेम्स झेलने पड़ते हैं, समाज सोसाइटी में इनकी वैल्यू नहीं होती है, लोग उनको गलत चीज़ों से देखते हैं या रिलेट करते हैं। साथ ही दोस्तों इनका जो वेल्थ होता है, जो भी कमाते हैं ये गलत चीज़ें करके, वो कोई लॉन्ग टर्म होता नहीं, वो बहुत शॉर्ट टर्म होता है। एंड ऑफ में आपको लास्ट में दरिद्र योग मिल जाता है। इसीलिए आप जो भी काम करें खुद की मेहनत से करें, खुद के एफर्ट से करें और आप उसमें ग्रोथ करोगे और वो लॉन्ग टर्म मेंटेन रहेगा। दोस्तों जब वृश्चिक लगन में सन दूसरे स्थान पर बैठता है तो ये भी ऑब्जर्व किया गया कि आपकी फैमिली बहुत बड़ी होगी और फैमिली में डोमिनेंस पहले आपके पिताजी का होगा और उसके बाद आपका होगा, फिर आपकी बात लोग सुनेंगे। और दोस्तों ये भी देखा गया है कि आपकी फैमिली के अंदर आप काफ़ी स्टूडियस होंगे, आपकी जो एजुकेशन होती है बेसिक एजुकेशन काफ़ी स्ट्रांग होगी और इवेंचुअली आप अपने लाइफ में एक हायर एजुकेशन, अच्छी पढ़ाई अचीव कर लोगे। तो ये एक स्ट्रॉन्ग योग इंडिकेशन बनता है, एक जो बेस बनता है आपके करियर का, आपके जॉब का या आपकी लाइफ का, ये 2nd house से बनता है। और 2nd house आपका शो करता है बेसिक एजुकेशन और आपकी बेसिक एजुकेशन यहाँ पे बहुत अच्छी होगी, बहुत स्ट्रांग होगी। दोस्तों बात करें करियर की तो वृश्चिक लगन वालों के लिए सन का दूसरे स्थान पर बैठना ही शो करता है कि आपका जो करियर होगा काफ़ी स्ट्रांग होगा, आपके कर्म काफ़ी स्ट्रांग होंगे और उसका बेस क्रिएट होगा इनिशियल लाइफ से। और आपके जो भी जॉब करोगे, जहाँ पे भी काम काम करोगे तो you will reach to the level जहाँ पे आप एक अच्छी एग्जीक्यूटिव पोजीशन होल्ड करोगे। और उस पोजीशन को रीच करने के लिए कहीं ना कहीं आपके जितने भी बॉसेस होंगे, आपके जितने भी मेंटर्स होंगे, आप उनके फेवरेट होंगे। अपने कर्म से, अपने काम से आप उनका दिल जीत लोगे और उसके वजह से आप हमेशा ही अपने ग्रुप के अंदर अपने मेंटोर्स के, अपने लीडर्स के हमेशा फेवरेट होगे, जो आपको हेल्प करेगा आपके करियर में सक्सेसफुल होने के लिए। दोस्तों Sun represent करता है आपके सोशल स्टेटस को और Scorpio ascendant वालों के लिए यानी कि वृश्चिक लगन वालों के लिए सन का दूसरे स्थान पर बैठना ये रिप्रेजेंट करता है कि जो आपका सोशल स्टेटस होगा कहीं ना कहीं आपके पिताजी से इन्फ्लुएंस्ड होगा और समाज में, सोसाइटी में due to your knowledge, due to your way of thinking, आपकी जो नेबर्स होंगे, आपके जो फैमिली मेम्बर्स होंगे, आपकी समाज होगी, आपको बहुत ज़्यादा वैल्यू देगी, आपको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देगी और एक अच्छा कॉम्बिनेशन है हायर स्टेटस अचीव करना, professionally also, personally also. Scorpio ascendant में सन जब दूसरे स्थान पर बैठता है तो उसकी सातवीं दृष्टि पड़ती है आठवें स्थान पे और आठवां स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके लाइफ के सडन अप्स एंड डाउन्स को, सडन गेन सडन लॉस को, आपके इन लॉस को और आपके सीक्रेट चीज़ों को। और दोस्तों साथ ही ये रिप्रेजेंट करता है लॉन्ग लाइफ स्पैन को। तो दोस्तों सन का दूसरे स्थान पर बैठना और आठवें स्थान पर दृष्टि डालना एक अच्छा कॉम्बिनेशन है फॉर लॉन्ग लाइफ स्पैन के लिए। आपकी जो लाइफ है, आपकी जो आयु है काफ़ी लॉन्ग होगी, अच्छी होगी और हेल्दी होगी, जो एक अच्छा इंडिकेशन है Scorpio ascendant वालों के लिए। दोस्तों ये था मेरा एनालिसिस Scorpio ascendant में जब सन दूसरे स्थान पर बैठता है तो किस तरह के फल या परिणाम देता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।